दीपावली पूजन आते ही झाड़ू की डिमांड बढ़ जाती है, क्योंकि झाड़ू में मां लक्ष्मी का वास होता है। मान्यता है कि इस दिन झाड़ू खरीदने से घर में सुख शांति तो आती ही है, साथ में धन की बढ़ोतरी भी होती है। इसलिए लक्ष्मी पूजन के दिन झाड़ू की खरीदारी करनी चाहिए। इसके साथ ही और क्या है महत्व, बता रहे हैं हमारे संवाददाता शंकर ठाकुर।
दीपावली हिंदुओं का बड़ा त्यौहार है। कहा जाता है कि दीपावली के दिन ही जो माँ लक्ष्मी का निवास होती है, प्रवेश होती है, चाहे वो दुकानदार हो, व्यवसायी हो या गृहिणी हो, सभी का ज़रूरत होती है झाड़ू। मैं इस वक्त रांची के ही एक फैक्ट्री है या दुकान कहेंगे, वहाँ पे मैं यहाँ उपस्थित हूँ और दिखाना चाहूँगा तस्वीरों में किस तरीके से दीपावली के समय झाड़ू का जो डिमांड होता है वो बढ़ जाता है और इसको लेके कई तरीके का जो आ, आ, कहा जाता है ऑर्डर आता है, ज़्यादा हो तो ऑर्डर आने के कारण यहाँ जो वर्कर होते हैं दिन रात का दिन रात काम करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में झाड़ू को बना के उन तमाम जो पूजा पाठ करने वाले या जो घर की साफ़ सफाई करने में जो लगाया जाता है झाड़ू, उसका इस्तेमाल करते कहते हैं कि लक्ष्मी का वास होता है इस दिन। और झाड़ू एक ऐसा चीज़ होता है कि त्यौहार के जो दिन होता है उस दिन झाड़ू का एक ख़रीदने का एक परंपरा जो है हिंदू धर्म में काफ़ी प्रचलित है। लोग झाड़ू खरीदते हैं और चाहते हैं कि उनके घर में झाड़ू आवे और उस झाड़ी के झाड़ू के माध्यम से जो लक्ष्मी का वास होता है या माँ लक्ष्मी या गणेश का जो पूजा अर्चना होती है। कई धारणाएं हैं झाड़ू के अपने अपने विचार के अनुसार देखते हैं। हमारे साथ देख सकते हैं यहाँ पे कितने वर्कर हैं काम करेंगे करते हैं। सबसे पहले तो इस दुकान के जो संचालक है उनसे मैं बात करूंगा, सीधे जुड़ूंगा और उनसे पूछूंगा। ये बताइए भाई साहब कि आप इसको संचालित कर रहे हैं, अदर दिन झाड़ू का जो समय होता है है ना, वो खरीदारी या बिक्री का जो होता है वो क्या रहता है, और और अभी का समय जो त्यौहार आ जाता है उस समय क्या होता है? अभी की जो टाइम होता है वो झाड़ू के त्यौहार जो दिवाली में बढ़ जाता है डिमांड, उसको कैसे पूरा करते हैं क्या?
जी जी। दीपावली के पावन पर्व में जो डिमांड बढ़ता है वो हर हिंदू घर पे शुभ माना जाता है झाड़ू को, जिसके कारण हर परिवार एक दो झाड़ू ले जाते हैं। तो हम लोगों का डिमांड बढ़ जाता है। डिमांड बढ़ने की वजह से हम लोग लेबर से दिन रात काम लेते हैं। सुबह ही लोग मॉर्निंग में सुबह छः बजे से लगकर काम रात के आठ बजे तक करते हैं पूरा। और इस इस काम में भी हम लोग कंप्लीट नहीं कर पाते जितना डिमांड रहता है उतना माल हम लोग बनाकर मार्केट में नहीं दे पाते ऐसा इस स्थिति होता है ये।
अच्छा, एक अहम बात होती है पैसा की, झाड़ू की कीमत की बात होती है। यहाँ से फैक्ट्री से निकलता है कुछ दाम में और मार्केट में इसकी कुछ अलग वैल्यू हो जाती है। तो पिछले साल की अपेक्षा इस साल क्या लग रहा है कि झाड़ू की जो दाम में वृद्धि है कि कमी है?
गिरावट है इस साल झाड़ू के मान ये रेट पे, क्योंकि चूँकि अगले साल जो झाड़ू का रेट था, उस साल से इस साल झाड़ू का रेट में बहुत सारा गिरावट आया है और जिसके कारण बहुत सारे लोग भी हैं मार्केट में काम करने वाले लोग ज़्यादा हो गए हैं और इस रेट, इस साल तो रेट कम है।
अच्छा, ये अगर झाड़ू की क्वालिटी की बात करते हैं, किस किस ब्रांड होता है या किस तरीके का क्वालिटी होता है, बनाने में क्या क्या होता है?
झाड़ू में तो बहुत सारी वैरायटी होती है, इसमें एक नंबर क्वालिटी भी आता है, सेकंड नंबर भी क्वालिटी आता है। हम लोगों के पास दोनों क्वालिटी का मिल जाएगा। मेरे पास अपने ब्रांड का एवर क्लीन एवर क्लीन ब्रांड का भी झाड़ू मिल जाएगा। और अभी दीपावली के टाइम में सेकंड नंबर का माल चलता है। ज़्यादा लोग कम प्राइस में ज़्यादा परचेज़ कर ले, इसके लिए कम रेट का ही माल ज़्यादा बिक्री होता है। ऐसे और सब टाइम झाड़ू में अच्छा क्वालिटी का माल चलता है।
अच्छा, एक और एक बात होती है, चूँकि झाड़ू है बन रहा है, किस चीज़ का बनता है?
ये झाड़ू एक्चुअली ये ग्रास होता है, ये नॉर्थ ईस्ट के पहाड़ों से निकला हुआ ग्रास है, जो वहाँ से हम लोग ट्रांसपोर्टिंग करके मंगाते हैं, फिर यहाँ से लेबर के ज़रिए से बनाकर फिर मार्केट में सेल आउट करते हैं।
जी बिल्कुल, हमारे साथ जो बना रहे हैं झाड़ू वो लोग भी है, उनसे जानकारी लेते हैं। ये बताइए, आप झाड़ू बना रहे हैं, कितना मेहनत कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं आप?
ये पैक कर रहे हैं भैया, पैक कर रहे हैं, दिन रात पैक करते हैं, यही काम है मेरा, पैक करना है, दिन भर पैक करना है, मेरा यही काम है।
जी बिल्कुल, ये दिन भर पैक कर रहे हैं, चूँकि त्यौहार है तो डिमांड बढ़ी हुई है तो पैक तो करना ही पड़ेगा। आपको मैं तस्वीरों में दिखाना चाहूँगा कि किस तरीके से ये जो है भाई साहब है मेहनत कर रहे हैं, झाड़ू की कटिंग कर रहे हैं और बना रहे हैं। देख सकते हैं ये एक तरीके से इसको फूल झाड़ू कहा जाता है। इसके जस्ट बाहर वाले देख सकते हैं, अगले जो व्यक्ति है, जो कारीगर है, वो बांस की झाड़ू की किस तरीके से उसको बनाया जाता है उसके बारे में। आप बना रहे हैं बांस की झाड़ू, कैसे बनाते हैं, क्या मेहनत करना पड़ रहा है आपको?
बस मेहनत तो थोड़ा बहुत करना ही पड़ता है कि बन ही जाता है और अच्छा लग रहा है, दोस्त सब है, मिलजुल के काम करते हैं।
एक दिन में कितना बना रहे हैं आप?
दिन में वही चार सौ पाँच चार सौ साढ़े चार सौ बनता है दिन का। तो हम लोग का दिहाड़ी बन जाता है हज़ार बारह सौ, ऐसा ही पंद्रह सौ तक बनता है।
अभी डिमांड बढ़ा है कुछ?
हाँ, अभी तो डिमांड बढ़ गया, अभी थोड़ा कभी नाइट भी करने पड़ता है कि रात का बारह एक बजे तक, मतलब इस महीना के लिए, दिवाली महीना के लिए।
जी बिल्कुल, साफ तौर से है, दिवाली का जैसे ही समय आता है तो कहीं ना कहीं बनाने में कारीगरों की जो संलिप्तता है वो कहीं ना कहीं दिखती है। ये तस्वीर में देख सकते हैं किस तरीके से ये बना रहे हैं। झाड़ू है, ये बांस का झाड़ू है और इसकी कैसे बनाया जाता है, पैकिंग कैसे किया जाता है, इसको कैसे बांधा जाता है या फोल्डिंग किया जाता है, वो आपको दिख रहा है। ये साफ तौर से तस्वीरों में दिख रहा है, ये बन रहा है। हमारे साथ कुछ कस्टमर भी थे, लेकिन उनसे अब प्रयास करेंगे कि जानने का कि क्या है नहीं है। इस तरीके से जो देख रहे हैं लगातार जो क्रमबद्ध में जो सीढ़ी में तरीके से जो लग रहा है वो काम करते हुए नज़र आ रहे हैं। और लगभग जो कहा जाता है, इनकी जो कहना है या वर्करों की जो कहना है साफ तौर से कि दिवाली का जो टाइम होता है उस समय जो झाड़ू बनाने का जो टाइम होता है वो बढ़ जाता है, उसमें हम लोग को मेहनत करना पड़ता है ज़्यादा और ज़्यादा संख्या में ऑर्डर आने के चलते हम लोग को दिन और रात भी मेहनत करता है करना पड़ रहा है। चूँकि त्यौहार है, दीपावली है, शुभ माना जाता है झाड़ू का खरीदना हिंदू धर्म के रीति रिवाज के अनुसार से, तो उसका डिमांड बढ़ जाता है। अब क्या है कि दिवाली में अब कितना क्या बाजार झाड़ू वाले कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। अपने सहयोगी दीपक के साथ शंकर ठाकुर, raftaar media के लिए।